दोस्तों नमस्कार, कैसे हो आप सभी? फिर से देखो जल्द हाजिर हो गया आपके सामने। आज हम ऐसे विषय के बारे में बात करने वाले हैं इस वीडियो के माध्यम से कि बहुत बड़ा सवाल आप मुझसे कितने लाइव में कितना ज्यादा पूछते हो, कमेंट्स में कितने ज्यादा पूछते हो कि हमें जो Synopsis है उसकी जरूरत कब पड़ने वाली है। अगर आप किसी भी PhD और एमफिल कोर्स में किसी भी विश्वविद्यालय में आप एडमिशन लेते हो तो Synopsis आपके लिए बहुत बड़ा मुद्दा बना हुआ है। तो कैसे Synopsis बनाते हैं इसके लिए मैंने वीडियो बना रखे हैं, आप जाके देख लीजिए। लेकिन उसकी जरूरत कब पड़ने वाली है ये इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझा दूंगा। तो लगातार वीडियो को देखते रहिए, कोई भी सवाल की गुंजाइश नहीं रहेगी आपकी, मुझे भरोसा है। चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों कैसे हो आप सभी, मैं doctor Lokesh Bali Delhi university के कैंपस से आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आपको पता ही है कि तमाम विश्वविद्यालयों में इस समय PhD और एमफिल के एंट्रेंस एग्जाम हो रहे हैं या होने वाले हैं, उसको आप पास कर लोगे, उसके बाद में आपको Synopsis की जरूरत पड़ने वाली है। तो बहुत से लोग कहते हैं कि सर हमें Synopsis बनाना है, हमें फलानी यूनिवर्सिटी में फॉर्म अप्लाई करना है। तो मैं स्पष्ट शब्दों में आपको बताना चाहूंगा कि फॉर्म को अप्लाई करते समय आपको किसी भी प्रकार का Synopsis, प्रोस्पेक्ट यानी संक्षिप्त का की जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ ऑनलाइन या ऑफलाइन आपके डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको फॉर्म फिल करना है, आपको Synopsis की वहां पर जरूरत नहीं है। अब मैं आपको बता दूं Synopsis की आपको जरूरत कब पड़ेगी। आपको Synopsis की जरूरत पड़ेगी आपने अगर एंट्रेंस पास कर लिया है और एंट्रेंस पास करने के बाद में आपको यूनिवर्सिटी वाइवा अर्थात इंटरव्यू के लिए जब आपको बुलाएंगी तब आपसे वहां के जो कमेटी के मेंबर आपसे पूछेंगे कि आप कौन से सब्जेक्ट में किस टॉपिक के ऊपर किस तरह का रिसर्च करना चाहोगे, तो आपको वहां पर अपना जो प्रोस्पेक्ट है यानी संक्षिप्त का या अर्थात यानी कि जो आपका Synopsis है उसके बारे में आपको बताना होगा। या एक कंडीशन ऐसी हो सकती है कि आपने JRF पास कर रखा है, आपने नेट पास कर रखा है और आप विदाउट एंट्रेंस एग्जाम के सामने जा रहे हो उनके, तो जब भी आपको वाइवा इंटरव्यू के लिए बुलाया जाए तो तब आपको Synopsis या फिर संक्षिप्त का की जरूरत पड़ने वाली है। तो इससे पहले आपको कहीं घबराने की जरूरत नहीं है। तमाम यूनिवर्सिटियों के फॉर्म निकलते हैं तो उसको मैं अवगत करा देता हूं। देख सकते हो आप यहाँ पर मैं इस तरह के वीडियोस बनाता हूं आप लोगों के लिए, जो भी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करना होता है फॉर्म को। और इसके अलावा रिसर्च के तमाम DU और JNU को खासकर मैं फोकस करके मैं बहुत सारे वीडियोस बना रहता हूँ। कैंपस में मैं रहता हूँ तो उसका भी मैंने वीडियोस बनाए, काफी सारे मस्ती मजाक के वीडियो आप देख सकते हो। तो इन पर ज्यादा फोकस करता हूं। और अगर मेरा व्यक्तिगत अनुभव, जैसा मेरा PhD का अनुभव है या फिर इतने दिन का जो शिक्षण का अनुभव है, उसके आधार पर मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा। अगर आपको हमारे देश की किसी भी स्टेट की सेंट्रल यूनिवर्सिटी में अगर मौका मिल रहा है रिसर्च करने का तो आप वहां पर जाइए, या फिर इससे ज्यादा और अपग्रेड करना चाहते हो और जन्नत में आना चाहते हो तो JNU आइए, JNU और DU आइए।
बाद में कभी JNU की खुदाई होगी तो।
इससे बेहतर जगह और कहीं नहीं है अपने कैरियर को एक नए आसमान, नए परवान तक चढ़ाने के लिए।
तो ऐसी तमाम जानकारी DU, JNU या इसमें कौन कौन सी जो अंदर की बातें हैं जो आपको एडमिशन दिलाने में मदद कर सकती हैं, ऐसे कौन कौन से सवाल हैं जो आपको गूगल पर ढूंढने पर भी नहीं मिल सकते, केवल अनुभव के आधार पर मिलेंगे, मैं आपको इस चैनल के माध्यम से प्रोवाइड करवाऊंगा। तो उम्मीद है वीडियो पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आया है मुझे मालूम है, आप लाइक कर दीजिए और जल्द मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। तब तक नमस्कार।